Hello everyone, welcome to my youtube channel Studytime With Priyanka. So आज के इस वीडियो में हम आपके class 12 history book का 11 chapter that is Mahatma Gandhi and the nationalist movement को कंटिन्यू करने वाले हैं। सो, ये वीडियो इस चैप्टर का थर्ड पार्ट है एंड आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर के थर्ड टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है the salt satyagraha a case study. So इस चैप्टर के सेकंड टॉपिक में हम लोगों ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में डिस्कस किया था। सो, सबसे पहले तो हम लोगों ने उस टॉपिक में ये डिस्कस किया था कि ऐसे क्या रीजंस थे जिसकी वजह से Mahatma gandhi जी के द्वारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को इंडिया में स्टार्ट किया जाता है, लॉन्च किया जाता है। एंड उसके बाद हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि इंडियन पीपल किस तरीके से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं। बट फाइनली चौरी चौरा इंसिडेंट की वजह से 1922 में Mahatma gandhi जी के द्वारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया जाता है। सो, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने सेकंड टॉपिक में बहुत ही अच्छी तरीके से डिस्कस किया था। सो, अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैप्टर के सेकंड पार्ट को नहीं देखा है देन प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, जब Mahatma gandhi जी के द्वारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया जाता है 1922 में, सो उसके बाद Mahatma gandhi जी को अरेस्ट कर लिया जाता है एंड उनको जेल में डाल दिया जाता है। बट फाइनली 1924 में Mahatma gandhi जी को रिलीज़ भी कर दिया जाता है। सो, जब Mahatma gandhi जेल से रिलीज़ होते हैं, सो उसके बाद वो कुछ सालों तक सोशल रिफॉर्म वर्क करते हैं। सो, जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका था 1924 होते होते, सो उस टाइम पीरियड के दौरान जब Mahatma gandhi जेल से वापस आते हैं, सो उनके द्वारा कुछ सोशल वर्क किया जाता है। कुछ साल वो सोशल वर्क के ही काम को करते हैं, जैसे कि कंट्री में अनटचेबिलिटी का जो प्रैक्टिस था, जो चाइल्ड मैरिज का प्रैक्टिस था, सो ये सारे जो सोशल इवेंट्स थे, सो इसके अगेंस्ट में वो काम करते हैं, इन सारी चीज़ों को एबलाइज करने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ उनके द्वारा खादी प्रोडक्ट या फिर खादी क्लोथ्स को भी प्रमोट किया जाता है। सो कुछ सालों तक वो इन सारे कामों को ही करते हैं। बट कुछ सालों तक सोशल वर्क करने के बाद फाइनली 1928 में Mahatma gandhi जी के द्वारा ये डिसाइड किया जाता है कि अब हमें पॉलिटिक्स में दोबारा से एंटर करना होगा। सो उनके द्वारा ये डिसाइड किया जाता है कि इंडिया में हमें दोबारा से nationalist movement को स्टार्ट करना होगा ताकि हमें इंडिपेंडेंस मिल सके, हमें फ्रीडम मिल सके। ना नेक्स्ट हमें साइमन कमीशन के बारे में बता रखा है। सो 1927 में एक कमीशन को अपॉइंट किया जाता है to inquiry into conditions in the colony. So India में कैसा कंडीशन था उस टाइम पीरियड के दौरान, सो इस चीज़ की जांच करने के लिए, इंक्वायरी करने के लिए एक कमीशन को सेटअप किया जाता है under the leadership of sir John Simon. So इसी वजह से इस कमीशन का नाम रखा जाता है साइमन कमीशन। सो बेसिकली 1919 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को पास किया जाता है by the British government and उसी टाइम पीरियड में ये भी कहा जाता है कि कुछ सालों के बाद हम लोग एक कमीशन को सेटअप करेंगे, एक कमीशन को अपॉइंट करेंगे जो कि इस एक्ट के वर्किंग कंडीशन की जांच करेगा एंड इससे रिलेटेड एक रिपोर्ट को रेडी करेगा। सो, इसी वजह से फाइनली 1927 में साइमन कमीशन को सेटअप किया जाता है। बट इस कमीशन का प्रॉब्लम ये होता है कि इस कमीशन में टोटल सेवन मेंबर्स थे एंड सातों के सातों मेंबर्स ही ब्रिटिशर्स थे, इसमें एक भी इंडियन मेंबर नहीं थे। सो, ये चीज़ इंडियन पीपल को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा, इंडियन पीपल को बहुत ही ज़्यादा इंसल्ट महसूस हुआ कि इंडिया की कंडीशन की जांच करने के लिए कोई भी इंडियन मेंबर नहीं है। सो, इसी वजह से 1928 में जब साइमन कमीशन इंडिया आता है, सो इंडियन पीपल के द्वारा इस कमीशन के अपोजिशन में एक लार्ज कैंपेन को ऑर्गेनाइज किया जाता है, एक आंदोलन को, एक मूवमेंट को ऑर्गेनाइज किया जाता है। सो, गांधी जी इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट तो नहीं करते हैं, बट गांधी जी के द्वारा इस प्रोटेस्ट को, इस मूवमेंट को अपना ब्लेसिंग दिया जाता है, यानी कि सपोर्ट दिया जाता है। सो, क्या रीज़न था जिसकी वजह से Mahatma gandhi जी के द्वारा इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं किया जाता है? सो, इसका रीज़न था सत्याग्रह इन बरदोली। सो, उसी साल यानी कि 1928 में ही Mahatma gandhi जी के द्वारा सत्याग्रह को लॉन्च किया गया था, एक सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज किया गया था बरदोली में, जो कि प्रेजेंट गुजरात में है, with Sardar Vallabh Bhai Patel for the peasants. So इसी वजह से Mahatma gandhi जी के द्वारा इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं किया जाता है। ना नेक्स्ट हमें लाहौर कांग्रेस सेशन के बारे में बता रखा है, जो कि 1929 में होता है। सो, जैसे कि हमें पता है कि कांग्रेस हर साल के लास्ट मंथ में अपना एक एनुअल सेशन को करता था। सो, 1929 में जो कांग्रेस का एनुअल सेशन हुआ था, जो कि लाहौर में हुआ था, सो उसके बारे में नेक्स्ट हमें बता रखा है। सो दिसंबर 1929 में कांग्रेस के द्वारा लाहौर सिटी में अपना एनुअल सेशन को हेल्ड किया जाता है। सो 1929 का ये जो कांग्रेस सेशन था, ये जो मीटिंग था, सो ये दो चीज़ों की वजह से बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। सो पहला पॉइंट ये है कि 1929 में जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस के प्रेसिडेंट के रूप में इलेक्ट किया गया था। सो ये इस चीज़ को सिग्निफाई करता है कि अब कांग्रेस का जो लीडरशिप है सो वो यंगर जनरेशन में पास किया जा रहा है। सो उस टाइम पीरियड के दौरान जवाहरलाल नेहरू एक बहुत ही यंग लीडर थे। सो किसी यंग लीडर को कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाने से ये मतलब है कि कांग्रेस का जो लीडरशिप था सो उसको यंगर जनरेशन में पास किया जा रहा था। सो इस वजह से 1929 का जो कांग्रेस सेशन था वो बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट था। और दूसरा रीज़न ये है कि उसी सेशन में ये प्रोक्लेम किया गया था, इस बात की घोषणा की गई थी कि अब हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, अब हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। सो 1929 से पहले कांग्रेस के द्वारा ब्रिटिश गवर्नमेंट से सिर्फ और सिर्फ ये डिमांड किया जा रहा था कि हमें थोड़ा बहुत रिप्रेजेंटेशन दे दो, हम लोग अपनी कंट्री को खुद चला सके, सो हमको थोड़ा सा ऑटोनॉमी दे दो, थोड़ा सा पावर दे दो, हमारा जो कंडीशन है हमारी कंट्री में सो उसको थोड़ा सा इम्प्रूव करो। सो ये सारी ही डिमांड्स कांग्रेस कर रहा था। बट फाइनली 1929 के एनुअल सेशन में कांग्रेस के द्वारा ये डिक्लेयर कर दिया जाता है कि अब हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, अब हमें पूरा फ्रीडम चाहिए, हमें ब्रिटिशर्स के साथ अब नहीं रहना है, हमें इंडिपेंडेंस चाहिए तो पूरा इंडिपेंडेंस चाहिए, यानी कि हर एक ब्रिटिशर्स अब हमारी कंट्री को छोड़ के जाएगा और हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस प्रोवाइड करेगा, टोटल इंडिपेंडेंस प्रोवाइड करेगा। हम लोग अपनी कंट्री को खुद से चलाएंगे, हम लोग अपने कंट्री में खुद गवर्न करेंगे। सो 1929 के सेशन में कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज का डिक्लेरेशन किया जाता है।
सो, उसके नेक्स्ट मंथ में यानी कि जनवरी में इंडिया में फर्स्ट टाइम इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट किया जाता है 1930 में। सो 26 जनवरी 1930 में इंडिपेंडेंस डे पूरी ही कंट्री में ऑब्जर्व किया जाता है यानी कि सेलिब्रेट किया जाता है। उस दिन हमारे नेशनल फ्लैग को लहराया जाता है और पेट्रियाटिक सॉन्ग्स को गाया जाता है अलग अलग जगहों पे। एंड Mahatma gandhi जी के द्वारा खुद कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए थे कि वो जो इंडिपेंडेंस डे का दिन है उसको किस तरीके से हर एक इंडियन पीपल को ऑब्जर्व करना है, हमें क्या कुछ करना है उस दिन में। सो, गांधी जी के द्वारा ये सजेस्ट किया गया था कि मीटिंग का जो टाइम है, सो, जब उसको हम लोग एडवर्टाइज करेंगे, जब हम लोग उसकी घोषणा करेंगे या फिर अनाउंस करेंगे, सो वो ट्रेडिशनल तरीके से होगा, पुराना तरीके से होगा। सो, पहले राजा महाराजा के टाइम पीरियड के दौरान जब भी घोषणा किया जाता था, सो कैसे ड्रम्स बजा बजा के किया जाता था, सो वो जो पुराना मेथड था, वो जो पुराना टेक्निक या फिर जो वे था प्रोक्लेमेशन करने का, घोषणा करने का, सो उसी तरीके को Mahatma gandhi जी के द्वारा भी यूज़ किया जाता है इस मीटिंग के अनाउंसमेंट के लिए, इंडिपेंडेंस डे के अनाउंसमेंट के लिए। नेक्स्ट Mahatma gandhi जी के द्वारा ये कहा गया था कि इस सेलिब्रेशन की शुरुआत यानी कि इंडिपेंडेंस डे की शुरुआत हमें अपने नेशनल फ्लैग के होस्टिंग से करना है। सबसे पहले हम लोग अपने नेशनल फ्लैग को लहराएंगे एंड उसके बाद पूरा जो दिन है, सो पूरे दिन में हमें कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्टिव वर्क करना है। जैसे कि चाहो तो आप स्पिनिंग कर सकते हो, अपने क्लोथ्स को खुद प्रोड्यूस कर सकते हो, या फिर आप अनटचेबल्स की सर्विस कर सकते हो। Hindu people and Muslim people को आप यूनाइट कर सकते हो, दोनों को एक कर सकते हो, या फिर कुछ प्रोहिबिशन वर्क कर सकते हो, जैसे कि चाइल्ड मैरिज को प्रोहिबिट करना, अनटचेबिलिटी को प्रोहिबिट करना। सो ये सारे आप कंस्ट्रक्टिव वर्क उस दिन कर सकते हो। सो इस तरीके से Mahatma gandhi के द्वारा कुछ इंस्ट्रक्शन को दिए जाते हैं। सो विद दिस हमारा टॉपिक नंबर थर्ड का इंट्रोडक्शन कंप्लीट होता है। ना हमारा पहला सब टॉपिक है दांडी। सो इस टॉपिक में हम लोग दांडी मार्च के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी कि सॉल्ट सत्याग्रह के बारे में डिस्कस करेंगे। So salt satyagraha civil disobedience movement का ही पार्ट है, यानी कि गांधी जी ने सॉल्ट सत्याग्रह के द्वारा ही civil disobedience movement की शुरुआत की थी। सो 26 जनवरी 1930 में इंडिपेंडेंस डे को ऑब्जर्व करने के बाद यानी कि सेलिब्रेट करने के बाद उसी साल Mahatma gandhi जी के द्वारा और एक अनाउंसमेंट किया जाता है कि वो एक मार्च करेंगे, यानी कि वो एक पैदल जुलूस निकालेंगे या फिर एक पैदल यात्रा निकालेंगे सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने के लिए। सो, आखिर Mahatma gandhi जी के द्वारा सॉल्ट लॉ को ही क्यों चूज किया जाता है ब्रेक करने के लिए? Mahatma gandhi क्यों डिसाइड करते हैं कि ये जो यात्रा होगा ये सॉल्ट लॉ के अगेंस्ट में ही होगा? सो, इसके भी कुछ रीजंस थे। सो, सबसे पहले तो हम लोग समझते हैं कि ये सॉल्ट लॉ क्या था। So salt law British government का ही एक लॉ था जिसमें जो गवर्नमेंट है उसको मोनोपोली मिला था in the manufacture and sale of salt, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट ही सॉल्ट को मैन्युफैक्चर कर सकता है, बना सकता है और सॉल्ट को बेच सकता है। कोई भी जो इंडियन पीपल है सो वो सॉल्ट को नहीं बना सकता है। अगर वो खुद से सॉल्ट बनाता है देन ये एक इलीगल एक्टिविटी होगा एंड उसको जेल में डाल दिया जाएगा। सो इस लॉ के थ्रू सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट को ही ये मोनोपोली मिला था कि वो सॉल्ट को बना सकता है और सॉल्ट को सेल कर सकता है।
सो, जैसे कि सॉल्ट एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि हर एक इंडियन हाउस होल्ड में यूज़ होता है। सो, ऐसा तो है नहीं कि हायर कास्ट के लोग रिच पीपल के द्वारा सॉल्ट का इस्तेमाल नहीं किया जाता है एंड जो पुअर पीपल एंड जो लोअर कास्ट के लोग होते हैं उनके द्वारा ही सिर्फ सॉल्ट यानी कि नमक का इस्तेमाल किया जाता है। सो, ऐसा तो नहीं है। सॉल्ट एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि हर एक इंडियन हाउस होल्ड में यूज़ होता है, चाहे कोई भी रिच पीपल हो, चाहे कोई भी पुअर पीपल हो, हायर कास्ट से बिलोंग करता है, लोअर कास्ट से बिलोंग करता है, हर एक घर में सॉल्ट का इस्तेमाल होता है। सो सॉल्ट लॉ की वजह से लोगों के पास ये परमिशन नहीं था कि इवन वो अपने डोमेस्टिक यूज़ के लिए, अपने खुद के कंजप्शन के लिए भी सॉल्ट को बनाए। एंड उन सारे लोगों को फोर्स किया जाता था कि वो बाज़ारों में यानी कि शॉप में हायर प्राइस में सॉल्ट को बाय करें। सो सॉल्ट के ऊपर ये जो स्टेट का मोनोपोली था, ये जो गवर्नमेंट का अधिकार था, सो इस चीज़ को सारे इंडियन लोग अपोज करते थे, इस चीज़ को लाइक नहीं करते थे। सो इस वजह से Mahatma gandhi जी के द्वारा सॉल्ट लॉ को चूज़ किया जाता है, सॉल्ट लॉ के ऊपर टारगेट किया जाता है। सो गांधी जी के द्वारा ये सोचा गया कि अगर मैं सॉल्ट लॉ को ब्रेक करता हूँ, सो इंडिया में रहने वाले हर एक कास्ट, हर एक क्लास के जो लोग हैं, सो वो इस मूवमेंट को सपोर्ट करेंगे, इस सॉल्ट सत्याग्रह को सपोर्ट करेंगे एंड इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। So Gandhi ji hope to mobilise a wider discontent against British rule. So salt law को ब्रेक करके गांधी जी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश कर रहे थे against the British rule. So इस वजह से गांधी जी के द्वारा सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया जाता है। सो गांधी जी ने एडवांस में ही नोटिस दे दिया था उस टाइम पीरियड के जो वाइसरॉय थे जिनका नाम था लॉर्ड इरविन। सो गांधी जी ने एडवांस में ही उनको बता दिया था कि मैं इस दिन को सॉल्ट मार्च करूंगा, मैं ओशियन में जाऊंगा एंड वहाँ पे मैं खुद से सॉल्ट बनाऊंगा एंड सॉल्ट लॉ को ब्रेक करूंगा। बट उस टाइम पीरियड के जो वाइसरॉय थे लॉर्ड इरविन, सो उन्होंने इस एक्शन के सिग्निफिकेंस को नहीं समझा, उन्होंने गांधी जी की बातों को हल्के में ले लिया। सो फाइनली गांधी जी के द्वारा 1930 में सॉल्ट मार्च को किया जाता है। सो 12 मार्च 1930 में Mahatma gandhi जी अपने सॉल्ट मार्च की शुरुआत करते हैं, अपनी यात्रा की शुरुआत करते हैं from his ashram at Sabarmati towards ocean. So Sabarmati में उनका आश्रम था, सो गांधी जी अपने आश्रम से इस यात्रा की शुरुआत करते हैं। सो आफ्टर 24 डेज, 24 डेज पैदल यात्रा करने के बाद फाइनली 6 अप्रैल में गांधी जी दांडी पहुंचते हैं with thousands of people. So Gandhi ji अपने कुछ ही लोगों के साथ इस मार्च की शुरुआत करते हैं, इस यात्रा की शुरुआत करते हैं। बट रास्ते में कई सारे लोग उनको ज्वाइन करते हैं, इस यात्रा को ज्वाइन करते हैं। सो जब गांधी जी 6 अप्रैल 1930 में दांडी पहुंचते हैं, सो उनके द्वारा एक मुट्ठी सॉल्ट बनाया जाता है एंड इस तरीके से वो सॉल्ट लॉ को ब्रेक करते हैं और कानून के नज़रों में वो एक क्रिमिनल बन जाते हैं। ना नेक्स्ट हमें civil disobedience movement के बारे में बता रखा है जो कि 1930 से लेकर 1934 तक होता है। सो सॉल्ट मार्च के थ्रू ही गांधी जी के द्वारा civil disobedience movement को स्टार्ट कर दिया गया था। Civil disobedience movement नाम से ही हमें पता चलता है, सिविल यानी कि कॉमन पीपल, disobedience movement यानी कि एक ऐसा मूवमेंट जिसमें हम लोग ब्रिटिश गवर्नमेंट को डिसओबे कर रहे हैं, उनके रूल्स एंड रेगुलेशन को डिसओबे कर रहे हैं। सो इस मूवमेंट की शुरुआत की गई थी Mahatma gandhi जी के द्वारा।
सो, जब Mahatma gandhi जी ने सॉल्ट लॉ को ब्रेक कर दिया सो उसके बाद हमें लार्ज प्रोटेस्ट देखने को मिला कंट्री के अलग अलग पार्ट्स में, जिस तरीके से हमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में देखने को मिला। सो, जिस तरीके से सारे इंडियन लोग गांधी जी को सपोर्ट कर रहे थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में, सिमिलरली उसी तरीके से civil disobedience movement में भी सारे इंडियन लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे और गांधी जी को सपोर्ट कर रहे थे। सो, लोग अलग अलग जगहों में सॉल्ट को मैन्युफैक्चर कर रहे थे। जब एक बार Mahatma gandhi जी के द्वारा सॉल्ट को मैन्युफैक्चर किया गया, सो उसके बाद अलग अलग ओशियन के किनारे दूसरे जो लोग थे वो भी सॉल्ट को मैन्युफैक्चर कर रहे थे और ब्रिटिशर्स के लॉ को ब्रेक कर रहे थे। एंड civil disobedience movement में ना सिर्फ सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया जा रहा था बल्कि दूसरे कॉलोनियल लॉ को भी ब्रेक किया जा रहा था। जैसे कि फॉरेस्ट में रहने वाले जो लोग थे सो उनके द्वारा कॉलोनियल फॉरेस्ट लॉ को ब्रेक किया गया। सो उनके द्वारा फॉरेस्ट के एरिया में वुड्स कलेक्ट किया गया एंड इसके थ्रू उन्होंने फॉरेस्ट लॉ को ब्रेक किया। साथ ही साथ फैक्ट्री वर्कर्स के द्वारा स्ट्राइक किया जाता है, लॉयर्स के द्वारा ब्रिटिश कोर्ट को बॉयकॉट कर दिया जाता है एंड स्टूडेंट्स के द्वारा ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जा रहा था, सो उन सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, उन सारे स्कूल एंड कॉलेजेस को अटेंड करने से रिफ्यूज़ कर दिया जाता है स्टूडेंट्स के द्वारा। सो civil disobedience movement के दौरान करीब 60,000 इंडियंस पीपल को अरेस्ट किया जाता है इंक्लूडिंग गांधी जी। सो गांधी जी ने भी सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया, सो गांधी जी को भी जेल में डाल दिया जाता है। So the rulers responded by detaining the dissenters, यानी कि ऐसे लोग जो कि प्रोटेस्ट कर रहे थे, सो सारे ही लोगों को रूलर्स के द्वारा यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा जेल में डाल दिया जाता है। सो इस तरीके से हमें अपने कंट्री में civil disobedience movement देखने को मिलता है। ना नेक्स्ट हमें बता रखा है about the sources to trace the salt march. So ये जो सॉल्ट मार्च था या फिर जो civil disobedience movement था, सो इस मूवमेंट में कितना ज़्यादा प्रोग्रेस होता है, ये मूवमेंट कितना ज़्यादा सक्सेसफुल होता है, सो उसके बारे में नेक्स्ट हमें बता रखा है कि हमारे पास कौन से कौन से सोर्सेस है जिसके थ्रू हम सॉल्ट मार्च या फिर civil disobedience movement की प्रोग्रेस को जान सकते हैं। सो, पहला है secret report of police. So police के द्वारा अलग अलग विलेजेस से जो भी रिपोर्ट को एक्वायर किया जाता था, सो उन सारे सीक्रेट रिपोर्ट से हमें इस मूवमेंट के प्रोग्रेस के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। सो, उन सारे रिपोर्ट से हमें ये पता लगता है कि गांधी जी के द्वारा जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स थे, सो उनको इनकरेज किया जाता है कि वो अपने सरकारी नौकरी छोड़ के फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट करें, फ्रीडम स्ट्रगल को ज्वाइन करें। साथ ही साथ गांधी जी के द्वारा हायर कास्ट पीपल से ये कहा जाता है कि आपका जो बिहेवियर है towards the untouchables, towards the people of lower caste, so आपको अपने बिहेवियर को चेंज करना पड़ेगा अगर आपको स्वराज चाहिए, अगर आपको फ्रीडम चाहिए। सो गांधी जी हायर कास्ट के लोगों को समझाते हैं कि आपके मन में अनटचेबल्स के प्रति जो नफरत है या फिर आप जिस तरीके से अनटचेबल्स के साथ गलत ट्रीटमेंट कर रहे हो, सो इन सारी चीज़ों को आपको बंद करना पड़ेगा। अगर आप ये चाहते हैं कि हमको स्वराज चाहिए, हमको फ्रीडम चाहिए, ब्रिटिशर्स के द्वारा हमारे ऊपर जो भी गलत चीज़ें की जा रही है, सो अगर आपको इन सारी चीज़ों से फ्रीडम चाहिए देन सबसे पहले आप अनटचेबल्स के साथ जो गलत कर रहे हो सो उसको ख़त्म करो, तभी आपको स्वराज मिल सकता है। गांधी जी के द्वारा ये भी कहा जाता है कि अगर हमें स्वराज चाहिए, अगर हमें फ्रीडम चाहिए, तब सारे ही हिंदू, मुस्लिम, पारसीज एंड जो सिख पीपल है उन्हें यूनाइट होना पड़ेगा। अगर हम लोग सारे रिलीजन के लोग एक साथ यूनाइट होंगे तभी हम लोग ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में फाइट कर सकते हैं और फ्रीडम को एक्वायर कर सकते हैं।
सो, अलग अलग बैकग्राउंड के जो लोग थे सो वो गांधी जी के इन सारी बातों को सुनते थे और उनकी मार्च को उनके द्वारा जो भी यात्रा या फिर जो भी मूवमेंट किया जाता था उसको ज्वाइन करते थे। So villagers of all caste सारे ही कास्ट के जो विलेज पीपल होते थे, जो मैन एंड जो वुमेन होते थे, thousands of volunteers and even जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते थे, सो सारे ही लोग Mahatma gandhi जी को ज्वाइन करते हैं, civil disobedience movement में पार्टिसिपेट करते हैं। सो, पुलिस के द्वारा जो रिपोर्ट दिया गया था, सो इस रिपोर्ट से हमें इन सारी चीज़ों के बारे में पता लगता है। नेक्स्ट जो हमारा सोर्स है to know about the progress of salt satyagraha और सॉल्ट मार्च, वो है report publish in the Times magazine of USA. So USA में एक मैगजीन को पब्लिश किया जाता है जिस मैगजीन का नाम है टाइम्स। सो टाइम्स मैगजीन में सॉल्ट मार्च से रिलेटेड जो भी रिपोर्ट को लिखा गया था, सो उस रिपोर्ट से भी हमें इस मार्च के प्रोग्रेस के बारे में पता लगता है। सो गांधी जी के द्वारा जो सॉल्ट मार्च को स्टार्ट किया गया था, so American news magazine Times में हमें इस मार्च से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलता है, रिपोर्ट मिलता है। सो ये जो मैगजीन है टाइम, सो इस मैगजीन में सॉल्ट मार्च से रिलेटेड जो पहला रिपोर्ट को पब्लिश किया गया था, सो उसमें ये क्लेम किया गया था कि गांधी जी 24 डेज तक वर्क करना तो बहुत ही दूर की बात है, बल्कि गांधी जी दूसरे दिन में ही गिर जाएंगे वर्क करते करते। सो इस मैगजीन का ये मानना था कि गांधी जी बहुत ही ज़्यादा दुर्बल है, बहुत ही ज़्यादा वीक है, फिजिकली वो इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है कि 24 डेज तक वो पैदल यात्रा कर पाए एंड सॉल्ट बना पाए और सॉल्ट लॉ को ब्रेक कर पाए। बट एक ही वीक में इस मैगजीन का जो माइंड था वो चेंज हो जाता है, इस मैगजीन का जो ओपिनियन था वो चेंज हो जाता है। एंड जब गांधी जी के द्वारा सॉल्ट मार्च को कंप्लीट किया जाता है, सो उसके बाद इस मैगजीन ने खुद गांधी जी को सैल्यूट किया as a saint and statesman. So इससे हमें पता लगता है about the progress of salt march. So with this topic number 3.1 complete होता है। ना जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है टॉपिक नंबर 3.2 डायलॉग्स। सो इस टॉपिक में हमें ये बता रखा है कि ये जो सॉल्ट मार्च था, सो ऐसे 3 रीजन थे जिसकी वजह से ये सॉल्ट मार्च बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ, बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ। सो पहला रीज़न ये है कि ये जो इवेंट था, ये जो सॉल्ट मार्च था, सो इसी की वजह से Mahatma gandhi जी को वर्ल्ड अटेंशन मिला, क्योंकि कई सारे जो यूरोपियन एंड जो अमेरिकन प्रेस थे, सो उनके द्वारा इस मार्च को वाइडली कवर किया गया, अपनी न्यूज़पेपर में, अपने प्रेस में इस मार्च को पब्लिश किया गया। सो इसकी वजह से पूरे ही वर्ल्ड के लोगों को Mahatma gandhi जी के बारे में पता लगा, उनके द्वारा जिस मार्च को स्टार्ट किया गया था, जिस मूवमेंट को स्टार्ट किया गया था, सो उसके बारे में पता लगा। सो इस मार्च की वजह से, इस इवेंट की वजह से Mahatma gandhi जी को वर्ल्ड अटेंशन मिलता है। सो इस वजह से ये मार्च बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल या फिर फेमस होता है। सेकेंड रीज़न ये था कि ये ऐसा पहला नेशनलिस्ट एक्टिविटी था जिसमें वुमेन लार्ज नंबर में पार्टिसिपेट करती है। सो, एक सोशलिस्ट एक्टिविस्ट थी जिनका नाम था कमला देवी चट्टोपाध्याय। सो, उनके द्वारा Mahatma gandhi जी को ये कहा गया था कि ये जो प्रोटेस्ट होगा, ये जो मूवमेंट होगा, सो इसमें ना सिर्फ मैन को इंक्लूड किया जाए बल्कि वुमेन को भी अलाउ किया जाए कि वुमेन भी इस मार्च में पार्टिसिपेट कर सकती है। सो, कमला देवी खुद भी अरेस्ट हुई थी जब उनके द्वारा सॉल्ट लॉ को एंड लिक्विड लॉ को ब्रेक किया गया था।
सो, ये जो मार्च था ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि इस मार्च में वुमेन लार्ज नंबर में पार्टिसिपेट करती है एंड उस टाइम पीरियड में वुमेन ऐसे रोड पे जा रही है, एक यात्रा कर रही है, जुलूस निकाल रही है। सो ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा बात था। सो इस वजह से ये मूवमेंट इतना ज़्यादा फेमस होता है। एंड थर्ड रीज़न ये था कि इस इवेंट के बाद, सॉल्ट मार्च के बाद या फिर civil disobedience movement के बाद ब्रिटिशर्स को इस बात का रियलाइजेशन होता है कि इंडिया में हमारा ये जो रूल है, हमारा ये जो राज है, सो ये हमेशा के लिए नहीं टिक सकता है। एंड अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो रूल है वो इंडिया पे टिके, देन हमें इंडियन पीपल के साथ कुछ ना कुछ पावर को शेयर करना पड़ेगा। सो हम लोग पहले की तरह नहीं कर सकते हैं कि इंडियन पीपल को दबा दे, इंडियन पीपल के वॉइस को दबाने की कोशिश करें एंड इंडियन पीपल डर के मारे कुछ भी नहीं बोलेंगे। सो ऐसा हम लोग नहीं कर सकते हैं। पहले की तरह अगर हम लोग इंडियन पीपल को थोड़ा बहुत भी राइट नहीं प्रोवाइड करेंगे देन इंडियन पीपल अब चुप नहीं बैठेंगे। सो अब ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ये डिसाइड किया जाता है कि अब हम लोग इंडियन पीपल को कुछ पावर प्रोवाइड करेंगे, पावर को शेयर करेंगे ताकि इंडिया में हमारा जो रूल है, जो कंट्रोल है, सो वो और कुछ लंबे टाइम तक टिक पाए। सो नाउ नेक्स्ट हमें राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में बता रखा है। So to discuss the same, the British tried to hold round table conference in London to get to some kind of resolution. So as I have said कि ब्रिटिशर्स के द्वारा ये डिसाइड किया गया कि अब हम लोग इंडियन पीपल को थोड़ा बहुत पावर प्रोवाइड करेंगे। सो, इसी चीज़ को डिस्कस करने के लिए या फिर इसी चीज़ के रिजोल्यूशन के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा कुछ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को हेल्ड किया जाता है लंदन में। So in total 3 round table conference को हेल्ड किया गया था लंदन में। सो, सबसे पहले हम लोग फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में डिस्कस करते हैं। सो, नवंबर 1930 में पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को लंदन में हेल्ड किया जाता है, बट इस कॉन्फ्रेंस का कोई नतीजा नहीं निकलता है, कोई भी डिसीजन या फिर कोई भी कंक्लूजन नहीं निकलता है एंड इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को ख़त्म कर दिया जाता है due to the absence of major Indian nationalist leader. So India के जो मेजर नेशनलिस्ट लीडर थे जैसे कि Mahatma gandhi, सो वो सारे नेशनलिस्ट लीडर इस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। सो इसी वजह से इस कॉन्फ्रेंस का कोई भी नतीजा नहीं निकलता है। एंड पार्टिसिपेट क्यों नहीं करते हैं? सो इसका रीज़न ये है कि जब Mahatma gandhi जी के द्वारा सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया गया था एंड दूसरे जो इंपॉर्टेंट नेशनलिस्ट लीडर थे, सो जब उन्होंने भी सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने में Mahatma gandhi जी की हेल्प की थी या फिर civil disobedience movement में पार्टिसिपेट किया था, सो सारे ही नेशनलिस्ट लीडर जेल में थे। सो इसी वजह से वो लोग इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट हमें गांधी इरविन पैक्ट के बारे में बता रखा है। सो जनवरी 1931 में Mahatma gandhi जी को रिलीज़ किया जाता है जेल से, क्योंकि बिना Mahatma gandhi जी के ये सारे जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थे, सो इसको हेल्ड करने का कोई भी फायदा नहीं था। सो इस वजह से Mahatma gandhi जी को रिलीज़ कर दिया जाता है जेल से। सो जब Mahatma gandhi जी रिलीज़ होते हैं, सो उस टाइम पीरियड के जो वाइसरॉय थे जिनका नाम था Irwin, so Mahatma Gandhi and Lord Irwin के बीच में कई सारे मीटिंग्स होते हैं एंड फाइनली एक पैक्ट को साइन किया जाता है जिसको गांधी इरविन पैक्ट कहा जाता है। सो नाउ नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे कि आखिर इस पैक्ट या फिर एग्रीमेंट के टर्म एंड कंडीशन क्या-क्या थे। सो, पहला जो टर्म एंड कंडीशन था वो ये था कि Mahatma gandhi जी के द्वारा civil disobedience movement को कॉल ऑफ कर लिया गया, यानी कि विड्रॉ कर लिया गया।
बट बदले में Mahatma gandhi जी ने ये कहा कि जितने भी प्रिजनर्स हैं जिनको बिना ट्रायल के जेल में रखा गया है, सो सारे ही प्रिजनर्स को रिलीज किया जाएगा। सो इरविन ने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया। साथ ही साथ गांधी जी के द्वारा ये भी कहा गया कि सॉल्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए हमें परमिशन दिया जाए, स्पेशली ऐसे लोगों को जो कि कोस्ट के सामने रहते हैं, समुद्र के किनारे रहने वाले जो लोग हैं, सो वो लोग खासकर अपने डोमेस्टिक यूज़ के लिए सॉल्ट को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। सो वो जो सॉल्ट लॉ था उसको भी ब्रेक किया गया। बट इस पैक्ट को रेडिकल नेशनलिस्ट के द्वारा क्रिटिसाइज भी किया जाता है। उनका मानना यह था कि गांधी जी ने डायरेक्टली लॉर्ड इरविन से इंडिपेंडेंस का डिमांड क्यों नहीं किया, गांधी जी ने सिर्फ और सिर्फ ये छोटे मोटे डिमांड ही क्यों की। सो इस वजह से इस पैक्ट को क्रिटिसाइज भी किया जाता है। ना नेक्स्ट हमें सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में बता रखा है जो कि 1931 में लंदन में होता है। So second round table conference में गांधी जी पार्टिसिपेट करते हैं एंड गांधी जी कांग्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं। एंड गांधी जी के द्वारा ये कहा गया कि हमारा ये जो पार्टी है कांग्रेस पार्टी, सो ये पूरी इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहा है इस कॉन्फ्रेंस में। बट दूसरे जो पार्टीज थे जैसे कि मुस्लिम लीग, इसके अलावा प्रिंसेस एंड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉयर एंड थिंकर जिनका नाम था बी आर अंबेडकर, सो उनके द्वारा Mahatma gandhi जी के क्लेम को अपोज किया जाता है कि ये जो कांग्रेस पार्टी है ये पूरी इंडिया को रिप्रेजेंट नहीं करता है, उनके आइडियाज़ को रिप्रेजेंट नहीं करता है या फिर उनके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट नहीं करता है। सो मुस्लिम लीग के द्वारा ये कहा गया कि कांग्रेस जो मुस्लिम माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं, सो उनके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट नहीं करता है, हम लोग मुस्लिम के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट प्रिंसेस के द्वारा ये क्लेम किया गया, सो इंडिया में जितने भी प्रिंसली स्टेट थे, सो प्रिंसली स्टेट में रूल करने वाले जो राजा थे, जो प्रिंसेस थे, सो वो ये क्लेम करते हैं कि कांग्रेस का हमारी टेरिटरी से कोई भी लेना देना नहीं है। एंड एक बहुत ही ब्रिलियंट लॉयर एंड थिंकर जिनका नाम है बी आर अंबेडकर, सो उनके द्वारा ये कहा जाता है कि गांधी जी एंड कांग्रेस पार्टी खासकर जो लोएस्ट कास्ट के लोग हैं, सो उनको रियली रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। सो इस वजह से सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इंडियन लोगों के बीच में ही एक आर्ग्यूमेंट छिड़ जाता है एंड इस वजह से इस कॉन्फ्रेंस का भी कोई भी हमें रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है, कोई भी एक परफेक्ट कंक्लूजन देखने को नहीं मिलता है। सो गांधी जी फिर लंदन से इंडिया वापस आ जाते हैं एंड civil disobedience movement को वो इंडिया में अगेन कंटिन्यू करते हैं। ना नेक्स्ट हमें थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में बता रखा है। So third round table conference भी लंदन में ही हेल्ड किया जाता है, बट इस कॉन्फ्रेंस में कोई भी कांग्रेस के मेंबर्स पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। सो इस कॉन्फ्रेंस का भी कोई भी नतीजा नहीं निकलता है। ना नेक्स्ट हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बारे में बता रखा है। सो ये जो तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होते हैं, सो तीनों ही राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में फिर भी जो कुछ भी थोड़ा बहुत डिसीजंस को लिया जाता है, सो उसी के regarding government of India act 1935 को पास किया जाता है। सो 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को पास किया जाता है, जिसमें ये प्रॉमिस किया जाता है कि हम लोग इंडियन पीपल को रिप्रेजेंटेशन देंगे इन द गवर्नमेंट, यानी कि इसमें ये प्रॉमिस किया जाता है कि हम लोग इंडिया को एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट बनाएंगे। एंड दो साल बाद यानी कि 1937 में फर्स्ट टाइम इंडिया में इलेक्शन को कंडक्ट किया जाता है On restricted franchise. Restricted franchise यानी कि सभी लोगों को वोटिंग राइट्स नहीं मिलता है, बल्कि कुछ ही लोगों को वोटिंग राइट्स मिलता है। बट फिर भी इंडिया में फर्स्ट टाइम 1937 में इलेक्शन को कंडक्ट किया जाता है, जिसमें कांग्रेस पार्टी को मेजोरिटी ऑफ सीट्स मिलता है इन द लेजिस्लेचर। सो उस टाइम पीरियड के दौरान टोटल इंडिया में 11 प्रोविंसेस थे। प्रोविंसेस को आप आज के टाइम पीरियड के स्टेट्स के साथ कंपेयर कर सकते हैं। सो 11 प्रोविंसेस में से 8 प्रोविंसेस में, अ, कांग्रेस पार्टी की जीत होती है। सो इन 8 प्रोविंस में कांग्रेस पार्टी की जो प्राइम मिनिस्टर है वो वर्क करते हैं under the supervision of the British governor. So इस तरीके से इंडियन पीपल को थोड़ा बहुत रिप्रेजेंटेशन मिलता है इन द गवर्नमेंट। ना नेक्स्ट हमें कुछ मेजर इवेंट्स के बारे में बता रखा है बिटवीन 1939 टू 1942। सो 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वार स्टार्ट हो जाता है। सो सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान अगेन ब्रिटिशर्स रिक्वेस्ट करते हैं इंडियन पीपल से कि जो इंडियन सोल्जर्स है वो हमारी मदद करें सेकेंड वर्ल्ड वार में भी। बट जो इंडियन लीडर्स थे वो ये कहते हैं कि हम लोग तभी ब्रिटिशर्स की मदद करेंगे सेकेंड वर्ल्ड वार में जब ब्रिटिशर्स ये प्रॉमिस करेंगे कि जैसे ही वार खत्म होगा सो उसके बाद हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस दे दिया जाएगा, हमें फ्रीडम मिल जाएगा। बट जो ब्रिटिश गवर्नमेंट था वो इस ऑफर को रिफ्यूज़ कर देते हैं एंड इसके प्रोटेस्ट में अक्टूबर 1939 में जितने भी कांग्रेस मिनिस्टर थे जो कि, अ, जब इलेक्शन होता है जब वो जीत जाते हैं एंड जब वो उन 8 प्रोविंस में काम करते हैं सो सारी कांग्रेस मिनिस्टर अपने अपने पोस्ट से रिजाइन कर देते हैं इसके प्रोटेस्ट में, इसके अगेंस्ट। सो 1940 से लेकर 1942 के बीच में कांग्रेस के द्वारा कई सारे इंडिविजुअल सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज किया जाता है ताकि ब्रिटिशर्स को प्रेशराइज किया जा सके, उनको फोर्स किया जा सके कि जैसे ही वार खत्म होगा हमें फ्रीडम मिल जाएगा, हमें इंडिपेंडेंस मिल जाएगा। इसी बीच हमें और एक इंसिडेंट देखने को मिलता है। सो मार्च 1940 में मुस्लिम लीग के द्वारा एक रिजोल्यूशन को पास किया जाता है जिसमें वो लोग डिमांड करते हैं एंड प्लान करते हैं to create a separate nation for Muslim. So उनके द्वारा ये डिमांड किया जाता है कि जैसे इंडिया को इंडिपेंडेंस मिलेगा सो हमें हमारा एक सेपरेट नेशन चाहिए, सेपरेट कंट्री चाहिए जिसका नाम हम लोग पाकिस्तान रखेंगे, जिसमें सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम पीपल ही होंगे एंड उस कंट्री को मुस्लिम लीडर्स के द्वारा रन किया जाएगा, मुस्लिम के इंटरेस्ट के लिए रन किया जाएगा। सो इसके बाद इंडिया में जो पॉलिटिकल लैंडस्केप था वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, क्योंकि अब ये जो बैटल था, ये जो वार था, सो ये इंडिया वर्सेस ब्रिटिश नहीं था, बल्कि अब ये एक थ्री वे स्ट्रगल बन चुका था between the Congress, Muslim League and the British. Next हमें क्रिप्स मिशन के बारे में बता रखा है ऑफ 1942। सो 1942 में जब इंडियन पीपल के द्वारा कंटिन्यूसली nationalist movement को किया जा रहा था, इंडिया में डिमांड किया जा रहा था कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें फ्रीडम चाहिए, सो इससे वरीड होकर इंग्लैंड के जो प्राइम मिनिस्टर थे जिनका नाम था विंस्टन चर्चिल, सो उनके द्वारा सर स्टेफर्ड क्रिप्स को इंडिया में भेजा जाता है to try to reach to an compromise with Gandhi and the Congress. So Cripps को इसीलिए इंडिया में भेजा जाता है कुछ प्लान्स के साथ, कुछ मिशन के साथ, ताकि जो क्रिप्स है वो गांधी जी के साथ एंड कांग्रेस के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर ले। इंडियंस को हम लोग और थोड़ा सा पावर प्रोवाइड कर देते हैं जिसके थ्रू इंडियंस कॉम्प्रोमाइज़ कर ले कि वो हमारे साथ ही रहेंगे एंड फुल इंडिपेंडेंस का डिमांड ना करे।
बट जो क्रिप्स मिशन था वो फेल हो जाता है क्योंकि इसमें कोई भी गारंटी नहीं दिया जाता है कि वार खत्म होने के बाद या फिर कुछ सालों के बाद हम लोग इंडिया को इंडिपेंडेंस प्रोवाइड कर देंगे। सो ये जो क्रिप्स मिशन था ये फेल हो जाता है क्योंकि इसमें ना ही कांग्रेस की डिमांड को फुलफिल किया जाता है और ना ही मुस्लिम लीग के डिमांड को फुलफिल किया जाता है। बट कांग्रेस के द्वारा ये कहा गया था कि अगर ब्रिटिश इंडिया को डिफेंड करना चाहते हैं, इंडिया को बचाना चाहते हैं from the Axis power. So जैसे कि हमने डिस्कस किया कि 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वार स्टार्ट हो गया था एंड 1945 तक सेकेंड वर्ल्ड वार रहता है। सो सेकेंड वर्ल्ड वार में इंडिया के ऊपर भी खतरा था क्योंकि इंडिया ब्रिटिशर्स का ही कॉलोनी था एंड जापान ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में था। सो जापान और दूसरे जो ब्रिटिशर्स की कॉलोनियल कंट्रीज थे, सो उन सारे कंट्रीज के ऊपर अटैक कर रहा था एंड ये डाउट था गांधी जी को, दूसरे कांग्रेस के मेंबर्स को, कि जापान किसी भी वक्त इंडिया के ऊपर भी अटैक कर सकता है क्योंकि इंडिया ब्रिटिशर्स का ही कॉलोनी है। सो गांधी जी के द्वारा ये कहा गया था कि अगर जो ब्रिटिश है वो इंडिया को बचाना चाहता है एक्सिस पावर से, अगर वो चाहता है कि जो, आ, इंडियन सोल्जर्स है वो ब्रिटिशर्स की मदद करे सेकेंड वर्ल्ड वार में, सो उसके लिए आपको हमारे एक डिमांड को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सो कांग्रेस के द्वारा ये कहा गया कि सबसे पहले वायसरॉय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक इंडियन को डिफेंस मेंबर के रूप में अपॉइंट किया जाए, सो उसके बाद ही हम लोग आपकी हेल्प करेंगे। सो इन सारी चीज़ों के बाद जब ब्रिटिशर्स के द्वारा ये कहा जाता है कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस तो हम लोग नहीं देंगे, सो फाइनली गांधी जी के द्वारा 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट को स्टार्ट किया जाता है, जिसके बारे में हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे, वो भी नेक्स्ट वीडियो में। सो विद दिस हमारा टॉपिक नंबर थर्ड कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको पूरा ही टॉपिक बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। सो, अगर आपको मेरा explanation अच्छा लगा then please comment me down and please share this video with your friends and classmate and please like my video and please subscribe to my channel अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, and press the bell icon ताकि आपको मेरे हर एक वीडियोज़ का notification मिल जाए। सो विद दिस आज के इस वीडियो को एंड करते हैं। So now see you all soon in my next video. Till then bye bye and stay tuned to my channel and thanks for watching my video.